हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी के Genuine Classes में। सभी प्यारे विद्यार्थियों को नमस्कार। राजस्थान में ग्रेजुएट कैंडिडेट के लिए काफ़ी बड़ी भर्ती का नोटिफिकेशन आ रखा है और उस भर्ती के बारे में आपको बताने वाला हूं। दोस्तों ये भर्ती है आपके राजस्थान सहकारी बैंक भर्ती, जिसमें टोटल कितनी पोस्ट होने वाली हैं, कौन-कौन से इसमें पद हैं, सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, एज लिमिट क्या है, एलिजिबिलिटी क्या है, आपके Syllabus का पैटर्न क्या है, सारी जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ। तो अंत तक वीडियो को जरूर देखें। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट होते हैं जो ये सोचते हैं कि यार ये तो बैंक की भर्ती है, इसमें तो बहुत पढ़ना पड़ेगा, इसमें तो बहुत कम पोस्ट हैं और फॉर्म नहीं लगाते हैं। लेकिन ज़्यादातर ऐसा होता है कि इन पोस्ट के लिए यहाँ पर कट ऑफ कम जाती है, मेरिट कम जाती है और आप लोग फिर वंचित रह जाते हैं। इसीलिए फॉर्म सभी को लगाना है। राजस्थान की जीके इसमें आने वाली है, राजस्थान के हिसाब से एग्जाम पैटर्न रहने वाला है, तो काफ़ी आसान एग्जाम पैटर्न है और बहुत बड़ी पोस्ट है, काफ़ी अच्छी सैलरी आपको मिलने वाली है। तो अंत तक वीडियो को जरूर देखें। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर दोस्तों राजस्थान सहकारी बैंक भर्ती 2023 की हम लोग बात कर रहे हैं। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं इसमें कौन-कौन सी पोस्ट हैं और कितनी टोटल पोस्ट हैं, ये भी हम यहाँ पर देख लेते हैं। देखो सीनियर मैनेजर की अगर हम बात करें दोस्तों तो एक पोस्ट है यहाँ पर, मैनेजर की बात करें यहाँ पर तो 89 है और कंप्यूटर प्रोग्रामर की बात करें तो 5 पोस्ट है। इनको आपको देखना ही नहीं है, आपको जिस पोस्ट के लिए यहाँ पर देखना है वो पोस्ट है आपके बैंकिंग असिस्टेंट। जी हाँ, जिस पोस्ट की मैं आपको यहाँ पर बात करने वाला हूँ, समझाने वाला हूँ, वो है आपका बैंकिंग असिस्टेंट, जिसमें टोटल कितनी पोस्ट है, 540 पद हैं बैंकिंग असिस्टेंट में। और इसके अंतर्गत यहाँ पर अगर हम बात करें टीएसपी एरिया की तो 35 पद हैं, नॉन टीएसपी की बात करें यहाँ पर तो आपके यहाँ पर चार सौ चौरानवे पद हैं और सहरिया की बात करें तो 11 पद हैं। यानी पूरे राजस्थान में इसकी टीएसपी, नॉन टीएसपी, सहरिया सभी वर्गों के लिए भर्ती आई हुई है और टोटल 540 पद है। सबसे खास बात क्या है कि जो यहाँ पर बैंकिंग असिस्टेंट है, इसकी जो योग्यता है, जो एलिजिबिलिटी है, वो क्या है यहाँ पर ग्रेजुएशन है। अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखा है, आप स्नातक हैं किसी भी संकाय के अंदर, चाहे आप यहाँ पर आर्ट्स के हों, कॉमर्स के हों, साइंस के हों, किसी भी संकाय के अंदर अगर आपने स्नातक कर रखा है तो आप इस भर्ती के लिए फॉर्म लगा सकते हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों हम लोग, और मैं आगे अगली जानकारी आपको यहाँ पर देना चाहूंगा। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पर योग्यता की। देखो अगर हम योग्यता की बात करें, एज लिमिट आपकी यहाँ पर एलिजिबिलिटी की बात करें तो योग्यता आपकी होने वाली है ग्रेजुएशन। मैंने आपको बता दिया है, आप किसी भी संकाय के अंदर अगर ग्रेजुएशन है, किसी भी संकाय के अंदर अगर आप ग्रेजुएशन है तो आप लोग फॉर्म लगा सकते हैं, स्नातक यहाँ पर योग्यता आपकी रहेगी। अब सबसे महत्वपूर्ण बात है एज लिमिट, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट्स की एज कम होती है, काफ़ी की ज़्यादा होती है, लेकिन एज देख लो यहाँ पर जो सामान्य अपने राजस्थान में बाकी की जो Vacancy होती है उसी के अनुसार यहाँ पर इन्होंने दे रखा है। देखिए एज लिमिट की बात करते हैं, आवेदक यहाँ पर जो है प्रस्तुत करने की अंतिम तिथि 18 वर्ष यहाँ पर होनी चाहिए और 40 वर्ष मैक्सिमम नहीं होनी चाहिए, यानी 18 से 40 के बीच में आपकी आयु होनी चाहिए।
और राजस्थान में लगभग कोई भर्ती हो, चाहे शिक्षक भर्ती हो, चाहे कोई भी भर्ती हो, सभी वैकेंसियों के लिए लगभग इतनी एज रहती है, 18 से 40। और जो आरक्षित वर्ग है उनको छूट भी रहती है। यहाँ पर दिया हुआ एक बात दी हुई है, ध्यान देना, ध्यान देना आप लोग, इस भर्ती परीक्षा वर्ष 2020 के बाद में कोई भर्ती नहीं होने के कारण समस्त आवेदकों को अधिकतम 3 साल की छूट दी जाएगी। जी हाँ, यानी अब इसमें 3 साल की छूट को ऐड कर दिया, क्योंकि 2020 के बाद में ये भर्ती नहीं आई है और यहाँ पर 3 साल की आपको छूट दी जाती है, यानी मिनिमम 18 और मैक्सिमम 43 वर्ष आपके हो गई है। तो अगर आप 18 साल कंप्लीट कर चुके हैं और इसके अलावा आप 40 ईयर, 43 ईयर तक भी आप जो है फॉर्म लगा सकते हैं। तो एज लिमिट समझ में आ गई। अब हम आगे चलते हैं। सबसे जो यहाँ पर खास बात है वो है इसका एग्जाम पैटर्न, वो आपको लुभाने वाला है, क्योंकि आप राजस्थान एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे पटवारी की तैयारी कर रहे हो, एसआई की तैयारी कर रहे हो, आरएस की तैयारी कर रहे हो, तो ये Syllabus आपके काम का है भाई। देखिए बैंकिंग असिस्टेंट की अगर हम बात करें तो इसमें काफ़ी सारे पोर्शन होने वाले हैं पेपर के। इंग्लिश जो है इसमें कितने क्वेश्चन आएंगे, 30 क्वेश्चन आएंगे। इंग्लिश के 30 क्वेश्चन आएंगे, 30 नंबर के, ध्यान देना। आपके क्वांटिटी एप्टीट्यूड की बात करें, यानी यहाँ पर जो है आप मैथ्स की बात करें, 40 क्वेश्चन आने वाले हैं 40 नंबर के। दोस्तों रीजनिंग की बात करें, रीजनिंग में 40 क्वेश्चन 40 नंबर, यानी रीजनिंग और मैथ का बड़ा यहाँ पर योगदान है। 40 क्वेश्चन रीजनिंग के, 40 क्वेश्चन मैथ के, 40-40 नंबर के रहने वाले हैं। अगला यहाँ पर जो आपका सब्जेक्ट है वो है जनरल नॉलेज ऑफ राजस्थान, यानी दोस्तों इसमें राजस्थान की जीके आएगी, वो भी 30 सवाल, 30 सवाल कम नहीं है। अब बताओ आप पटवारी की तैयारी कर रहे हो, सीईटी की तैयारी कर रहे हो, तो आप मैथ पढ़ रहे हो ना, पढ़ रहे हो। आप रीजनिंग पढ़ रहे हो ना, पढ़ रहे हो। आप राजस्थान जीके पढ़ रहे हो ना, पढ़ रहे हो। तो यहाँ पर आपको जो है जो मैथ भी पढ़नी है, रीजनिंग भी पढ़नी है और साथ में राजस्थान जीके के 30 क्वेश्चन 30 नंबर के आएंगे। इसके अलावा कंप्यूटर, कंप्यूटर आप पढ़ ही रहे हैं, कंप्यूटर के काफ़ी सवाल सीईटी में आते हैं, ठीक है ना, सीईटी में आते हैं, पटवारी में आते हैं, इन सब में वीडियो में आते हैं, आते हैं कंप्यूटर तो हम पढ़ते ही हैं। इसके अलावा जो आपका राजस्थान पुलिस कांस्टेबल है उसमें भी कंप्यूटर आता है। ये देखो यहाँ पर सिर्फ अकाउंटेंसी को छोड़ दिया जाए ना, बाकी सबके सब यहाँ पर जो है आपका कॉमन Syllabus है। इंग्लिश आती है, हिंदी भी आती है, इसमें इंग्लिश दे रखी है, तो इंग्लिश हो गया, मैथ्स हो गया, रीजनिंग हो गया और आपका यहाँ पर जो है राजस्थान की जीके हो गई, कंप्यूटर हो गई। अकाउंटेंसी को छोड़ दो तो बाकी सारा Syllabus जो है आप पढ़ रहे हो। बस ये 10 क्वेश्चन इसके और दे रखे हैं जो आपके राजस्थान कोऑपरेटिव एक्ट है 2001 का और रूल्स है 2003 के, इनसे संबंधित जो सवाल है वो भी आपके एग्जाम में आएंगे। अब भाई जिस डिपार्टमेंट की भर्ती है उससे संबंधित सवाल तो एग्जाम में पूछे जाने हैं, तो 10 क्वेश्चन है, अगर इनको नहीं भी पढ़ते हो और बाकी सब्जेक्ट आपकी अच्छी है तो भी काम चल जाएगा, ठीक है ना। बाकी 10 क्वेश्चन है, पढ़ लीजिएगा। अब देखिए अकाउंटेंसी के भी ज़्यादा सवाल नहीं है, 25 सवाल हैं, 25 सवाल हैं। और अकाउंटेंसी की कोई भी बुक लाकर या किसी भी टीचर से आप पढ़ के, यूट्यूब से पढ़ के आप तैयारी कर सकते हैं। बाकी Syllabus तो कॉमन रहने वाला है। तो जब Syllabus कॉमन है, बाकी एग्जाम में भी वही आ रहा है, मैथ आ रहा है, रीजनिंग आ रहा है, राजस्थान की जीके आ रहा है, इंग्लिश आ रहा है, तो इसका फॉर्म भरना चाहिए ना, सभी को भरना चाहिए। तो राजस्थान में जो ग्रेजुएट कैंडिडेट हैं, जिनका ग्रेजुएशन हो गया है, जिनकी नॉलेज अच्छी है, जो तैयारी कर रहे हैं, जिनका आरएस प्री में नहीं हुआ, या तो फिर इसमें हो सकता है भाई, है ना। तो 120 यहाँ पर मिनट आपको मिलेंगी और पेपर में 200 क्वेश्चन 200 नंबर का आपका होने वाला है। तो मेरे हिसाब से तो जितने भी ग्रेजुएट कैंडिडेट हैं इसका फॉर्म लगाना चाहिए। अब इसका नोटिफिकेशन 6 अक्टूबर को आ गया था, लेकिन आप सभी को पता है कि राजस्थान में आचार संहिता के चलते यहाँ पर कुछ भर्तियों के जिनके नोटिफिकेशन आए थे, जिनके फॉर्म स्टार्ट होने थे, उन पर यहाँ पर रोक लगा दी गई है, पोस्टपोन कर दिया गया है। तो कुछ दिनों के बाद में ही इसके फॉर्म वापस यहाँ पर शुरू हो जाएंगे, जैसे आचार संहिता आपकी हटेगी। अब इसकी जो विज्ञप्ति आई थी यहाँ पर देख सकते हैं कि छः तारीख से इसके फॉर्म स्टार्ट होने वाले थे, ठीक है ना, और 18/10/2023 से लेकर, मतलब 6 तारीख को नोटिफिकेशन आया था और 18/10/2023 से लेकर 17/11/2023 तक इसके फॉर्म भरे जाने थे, लेकिन यहाँ पर इनको क्या कर दिया था, फॉर्म को पोस्टपोन कर दिया गया क्योंकि आचार संहिता लगी हुई है। तो यहाँ पर पोस्टपोन हो गया, तो वापस से फॉर्म भरे जाएंगे, फिर वापस से फॉर्म भरे जाएंगे, उसके बाद में एग्जाम होगी, तो आपको समय भी ज़्यादा मिल गया है। तो ये जो एग्जाम पैटर्न है, अगर आप देख के तैयारी करने का मन नहीं कर रहा तो फिर गलत बात है भाई, सबका मन करना चाहिए। और अगर आप लोग चाहते हैं कि इस पूरे कंप्लीट जो सहकारी बैंक है, क्योंकि राजस्थान में बहुत कम लोग हैं जो इसकी तैयारी करवा रहे हैं, तो आप लोग चाहते हैं कि इस भर्ती की हम लोग तैयारी करवाएं, तो आप लोग कॉमेंट बॉक्स भर दीजिए, है ना, ज़्यादा से ज़्यादा कॉमेंट करो। अगर सौ स्टूडेंट का कॉमेंट आ जाता है कि सर हम इसकी तैयारी करेंगे, एक रीजनेबल प्राइस पर आप इसका कोर्स लॉन्च कर दो, तो मैं कोर्स लॉन्च कर दूंगा। और अकाउंटेंसी का अलग से यहाँ पर हम टीचर फैकल्टी लगा देंगे, बाकी फैकल्टी बाकी जो कोर्सेज में पढ़ा रही है वो तो आपको यहाँ पर मिल ही रहा है, क्योंकि नौकरी बैच में ऑलमोस्ट हम सारी चीज़ें कवर कर रहे हैं। कंप्यूटर पढ़ रहे हैं, उसमें हम रीजनिंग पढ़ रहे हैं, मैथ्स पढ़ रहे हैं, हम इंग्लिश पढ़ रहे हैं, ठीक है ना। इसके अलावा राजस्थान की जीके तो पूरी पढ़ ही रहे हैं, वो भी नई वाली। बचा क्या, बचा क्या, सिर्फ एक आपका अकाउंटेंसी, उसको हम पढ़ाई देंगे, है ना। तो बढ़िया मौका है। मैं तो जानता हूं कि भाई अगर आरएस में नहीं हुआ कोई बात नहीं, प्री में कम नंबर हैं, जो बच्चे जूनियर अकाउंटेंट की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी बढ़िया मौका है, क्योंकि अकाउंटेंसी तो उसमें भी आती है, तो Syllabus भी सेम है। तो जब Syllabus आपके हाथ में है, Syllabus आपके लेवल का है, तो तैयारी क्यों नहीं की जानी चाहिए। ज़्यादा कट ऑफ इसकी नहीं जाती है। और बाकी और वीडियो बना दूंगा, इसलिए मैं यही कह रहा हूं कि अगर आप ग्रेजुएशन कर चुके हैं या कर, आपका खत्म होने वाला है तो फॉर्म जरूर लगाएं, तैयारी जरूर करें। अब बैंकिंग असिस्टेंट की जॉब है, सैलरी अच्छी मिलेगी, बैंक में ही आपको रहना पड़ेगा, राजस्थान के अंदर आपकी पोस्टिंग होगी, और क्या चाहिए, तो सब कुछ यहाँ पर जो है आपको अच्छा रहने वाला है। तो ये सारी डिटेल मैंने आपको बता दी है। अब इस प्रकार की और वीडियो पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।